स्वागत है आपको मेरे इस चैनल में। आज मैं बात करूंगी इस वीडियो में mother tincture homeopathy medicine Aspidosperma quebracho दवा के बारे में। क्या है इस दवा के फ़ायदे, कब इस दवा का प्रयोग किया जाता है, सब हम बात करेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप पहली बार मेरे चैनल gyan shivi पर आए हैं तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबा के मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बगल में बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कीजिए और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि मैं अपने इस चैनल पर इसी तरह के हेल्थ संबंधित, मेडिसिन संबंधित वीडियो लाती रहती हूँ। चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। Aspidosperma Quebracho medicine का प्रयोग कब किया जाता है? प्रदूषण के कारण श्वसन प्रणाली में कोई भी समस्या हो तो उन समस्या में इस दवा का प्रयोग किया जाता है। यह एक होम्योपैथिक दवा है। यह अस्थमा के लक्षणों से राहत देता है और श्वसन पथ उत्तेजक के रूप में कार्य करता है। यह छाती में जमाव से भी राहत देता है और बेहतर श्वास को बढ़ावा देता है। यह रक्त में ऑक्सीजन को बढ़ाता है और कार्बोनिक एसिड को ख़त्म करने में भी मदद करता है। सांस लेने में दिक्कत, दमा, इन सभी समस्या में इस मेडिसिन का प्रयोग किया जाता है। Aspidosperma Quebracho का उपयोग श्वसन प्रणाली से जुड़े विकारों के इलाज के लिए किया जाता है। अस्थमा और इन्फ्लुएंजा से पीड़ित लोगों के लिए अत्यधिक फायदेमंद है। यह छाती में जमाव से राहत दिलाने में मदद करता है और लगातार खांसी को रोकता है, श्वास को बढ़ावा देने में मदद करता है। यह उच्च रक्तचाप को नियंत्रित करने में और कम करने में भी उपयोगी है। इसका उपयोग कामेच्छा बढ़ाने और स्वस्थ सेक्स लाइफ को बढ़ावा देने के लिए भी किया जा सकता है। अब हम बात करेंगे इस वीडियो में इस मेडिसिन की खुराक की। एक चम्मच पानी में तीन से पाँच बूंद मिलाकर पीना है, दिन में तीन बार लेना है या फिर आप अपने डॉक्टर के सलाह अनुसार ही इस मेडिसिन का खुराक ले सकते हैं। Aspidosperma Quebracho medicine का प्राइस की बात करें तो दो सौ दस रुपया इसका प्राइस है। आप किसी भी होम्योपैथिक मेडिसिन के दुकान से इस मेडिसिन को खरीद सकते हैं। ये एक लिक्विड दवा होती है, तीस एम एल की बोतल में आती है ये दवा। S B L private limited इस दवा को बनाती है।